करता है शुरू, पढ़रत हम centrifugal pump, कुछ last का पार्ट बचा है अपना और आज शुरू करेंगे हम compressor, ओके, compressor भी शुरू करेंगे और आज हम पढ़ेंगे भी revision of thermodynamics, चीक है, आज बड़ा सेशन अपना लिखते हैं, थोड़ा जो बाकी है centrifugal pump का पार्ट वो लिखते पहले, कुछ थेरी पार्ट बचा है, numerical अपने हो चुके, एक graph वाला sum अपने किया था last lecture, और वो graph वाला sum में तुमको बोलना था कि, वो sum exam में 2010 के बाद आस तक कभी नहीं है, okay, graph वाला sum, फिर भी करके रखा एक sum, और एक sum चीत है, तुम बुक में से देखके कर लेना, एक judgment रहेगा फिर sum clear था ना, उजिन, बराबर ना, एक system का graph बनाया था और एक pump का बनाया था, जहां पे दोनों intersect हो गए, वो उसका operating point होगा, वहां से हमने h select किया और वहां से हमने q select किया, याद आया कुछ, याद आया ना, कुछ, छोटा बोटा topic बागी था, pump का बना, वो लिखेंगे, टाइपस ओफ केसिंग, टाइपस ओफ केसिंग, टाइपस ओफ केसिंग, टाइपस ओफ केसिंग, केसिंग का पाट चिप नाम लिखवा रहा हूँ, जो important पाट है working of pump वो लिखेंगे अपन, अगर तुमको याद अपनने है, cavitation पड़ा था, turbine में, है न, same cavitation होता है in case of pump, okay, तो वो लिखवा निरा में तुमसे, तो turbine का भी cavitation exam में आया हुआ है, और pump का भी cavitation exam में आया हुआ है, दोनों में आया, same matter, same लिखना है फिर से, okay, कुछ भी change नहीं करना है, कुछ भी change नहीं है, clear है, ठीक, लिखते है, types of casing, the main purpose of casing are, the main purpose of casing are, first, to guide the water, to guide the water, to and from impeller, to and from impeller, second, to convert kinetic energy into, to convert kinetic energy into pressure energy, to convert kinetic energy into pressure energy, यही अगर turbine का casing होता, तो हम उल्टा लिखते है उसमें, to convert pressure energy into kinetic energy, बस इतना change device करने का अगर turbine आया था, ठीक है, full stop, निचे लिखना है, the types of casing are, एक जन निचे आजाओ, the types of casing are, उपर नहीं नहीं जगा, उदर है जगा, तो उदर बैट नहीं है, तो निचे आजाओ, निचे है जगा, the types of casing are, first, volute casing, volute, V-O-L-U-T, V-O-L-U-T, निचे, V-O-L-U-T-C, second, V-O-R-T-X-C, and third, casing with guide blade, casing with guide blade, निचे, निचे, टाटल देना, types of impeller, इथर, सुन्थ, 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 इथर बैट ना, types of impeller, इंपलर is a wheel, impeller is a wheel with a series of backward curved vanes, impeller is a wheel with series of backward curved vanes, full stop, the types of impellers are the types of impellers are first closed or shrouded impeller S-H-R-O-U-D-E-D closed or shrouded impeller second, semi open impeller semi open impeller and third, open impeller निचे, टाटल देना, losses in centrifugal pump या, रेक्के मने नाम लिखवा है है, उसमें एक जएक दो point लिखने है और, लो, losses in centrifugal pump, मुझे करूकione, दोया समे, तुरी दो नाम लिखवार्वल again – लिखने या, डुरी दोश्मे मेरी is a sense of centrifugal pump. उसिपरी या, लिखने काई first hydraulic losses second mechanical losses and third leakage losses सभी types के efficiency हम लिख चुगे पहले कौन से कौन से लिख चुगे manometric manometric hydraulic hydraulic ऐसा शकल से ऐसा नजर आ रहा कि सब ज़र थोड़ा ब्लैंक हो गए submission ज़्यादा जोर में तो कुछ नजर नहीं आ रहा हो कुछ व्याद भी नहीं आ रहा लगता है न एक दिन surprise test रखे आपन चार यूनिट बे अब तक जो तीन यूनिट होगा और pump हो गया या फिर centrifugal compressor होने के बाद लेते नहीं सच बोलता हूं टर्बो के लिए test दे दो क्यों पता है टर्बो में टर्बो में experience लेना जरूरी है कि एक साथ अगर सभी chapter आए अभी तक सिरु टर्बाइन दिया तुमने एक साथ टर्बाइन पंप compressor आया तो क्या तकलिफ होता है वो समझ में आएगा चाहिए ना इसलिए जर्बाइसा दे दे ना इट्स बेटर आगे तुम्हारी मरजी ठीक है वैसे जरूत NMO को भी है NMO के last unit अगर तुमका पता है बोत heavy है वो एक साथ सभी method पढ़के देखना और फिर attempt करके देखना कैसे blank हो जाते हैं तभी तुमको समझ में आएगा ओके ट्रा करके देखो या अगर test वगेरे नहीं देना है तो simple सभी chapter अगर पढ़के हो गए अगर हो गए सभी chapter सभी method अगर पढ़के हो गए तो decode अगर है तुम्हारे पास कोई भी एक paper उठालो randomly और time set करलो कि ढ़ाई गंटे में अपनो कोई पेवरा paper solve करना है and try करना इंसेंब वाले chapter भी और इंसेंब वाले भी सबके answer अंदर मिलेंगे जी तुमको कोई भी एक paper उठाला latest paper December 16 May 16 कोई भी and try करना तुम्हारे नॉट अगर फेल्यूर हो रहा है तो सुदार ने को चांस मिलेगा नहीं तो बाद में सुदार नहीं पाऊगे डारेक्ट विर डिसम्बर में ठीक है एक महिना पढ़ लो नहीं तो और आठ महिना पढ़ना पढ़े ओके इट्स अप्टो यू क्लियर है बत्द बराबर आठ महिने बाद डिसम्बर रहेगा तब ही दो एक्जाम या तो आभी दे दो क्तम कोई प्रॉब्लम है ओके लिखते है कई लोगों का कुछ बाकी है साथ ST वगरा वगरा जो भी है कबसे शुरू है एक्जाम है चार तारिक दो होगा लेस देन वन मन्थ है मतलब अभी बैट्समन अंडर प्रेसर ना ओके आई पे ल शुरू हो गए वर्किंग ओफ सेंट्रिफिगल पंप किसी किसी का सौम भी रहेगा और मज़ा आएगा उनको वर्किंग ओफ सेंट्रिफिगल पंप भे देनको को लेक्श हो समयं सेंट्रिफिगल पंप वर्किंग इटन्रिफिगल पंप नद्रिफिपल पंप तन्रिफिडप वर्किंग how तुरूच एप वर्किंग शन म्स भ्लP रetaṉ When certain mass of fluid is rotated by external source, it is thrown away from the axis of rotation. It is thrown away from the axis of rotation and a head is developed and a head is developed. This enables it to rise to a high level. The centrifugal pump works on the principle that when certain mass of fluid is rotated by external source, it is thrown away from the axis of rotation. The first step in the operation of CP is priming. is priming. It is the operation in which suction pipe, casing and the portion of delivery pipe up to the delivery valve are completely filled with the liquid to be pumped. are completely filled with the liquid to be pumped. So, that all the air, so that all the air, so that all the air, allow you to drive the water. You got less water. You got less water. You got more water. water is very specific. If current AC can be healed, using then will be the same to surface. so that all the air from this portion of pump so that all the air from this portion of the pump is driven out and no air pocket is left and no air pocket is left गड़ी नहीं मेरे पास था बोड ट्राफिक था अच्छा अज मैच है इसले ट्राफिक था बोल रहा है तू आया किदर से वो पूज बता तर लेगा हुशा चल ले स्कोर वगर अभी तक तो पता नहीं रहा तुझे इसले आज कम लोग है जरग अभी सबमेशन नहीं आदा है पढ़ते है पहला सेंटेंस क्या लिखा किसमे किसमे बरना पढ़ेगा और किसमे किसमे भरना पड़ेगा suction pipe, casing, delivery pipe कहां तक delivery, wall तक वो भराय की नहीं भराय चेक करना पड़ेगा क्यों चेक करना पड़ेगा क्योंकि अगर आपे पानी नहीं रहेगा तो directly हवा कोई गुमायेगा और बार बेजेगा जिससे वो cavitation होने के chances है air pocket रहेंगे तो cavitation हो जाएगा अरे समझा ना लिखते है after the pump is primed after the pump is primed the delivery valve the delivery valve is still closed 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 and the motor is started and the motor is started to rotate the impeller and the motor is started to rotate the impeller full job the rotation of impeller the rotation of impeller in casing full of liquid the rotation of impeller in casing full of liquid produces a forged vortex produces a forged vortex which imparts which imparts a centrifugal head to the liquid and hence results in increase of pressure full job now the speed of impeller now the speed of impeller is gradually increased till it rotates at normal speed till it rotates at normal speed full job after after the impeller attains the normal speed after the impeller attains the normal speed after the impeller attends the normal speed the delivery valve is open the delivery valve is open at the eye of impeller at the eye of impeller due to centrifugal action at the eye vacuum is created this causes the liquid from sump which is at atmospheric pressure which is at atmospheric pressure comma to flow through the suction pipe to the eye of impeller to flow through the suction pipe to the eye of impeller full job this liquid is this liquid is impelled out impelled out by rotating the veins by rotating veins by rotating veins and it comes out at the outlet tips of vein it comes out at the outlet tips of vein into the casing full job due to impeller action due to impeller action the pressure head and velocity head the pressure head and velocity head of liquid are increased increased or increased full job from casing from casing the liquid passes into delivery pipe from casing the liquid passes into delivery pipe and lifted to required height lifted full job before stopping the pump it is necessary to close the delivery valve otherwise there may be some back flow of liquid otherwise there may be some back flow of the liquid the first step after the pump is primed the delivery valve is still closed and motor is started to rotate the impeller the impeller in the casing full of liquid produces forced vortex which imparts centrifugal head to the liquid which imparts centrifugal head to the liquid which imparts centrifugal head to the liquid which imparts the and results in increase of pressure now the speed of impeller is gradually increased now the speed of impeller is gradually increased now the speed of impeller is gradually increased till the impeller rotates at its normal speed after the impeller after the impeller attains the normal speed after the impeller attains the normal speed in point of window the ? means if you water it will 99 then the bobcat will be spiraled after the activation of the выпуск He moves up at some time iksi the 해서 the seal can turns in power which I think has been registered when the기가 into panting added to the dualfficл अब vacuum crate हो गया अंदर आय पे और बाहर जो pressure है सम पे वो क्या है? atmospheric pressure वो अंदर वाले vacuum से क्या है? ज़्यादा pressure पे है तो liquid travel करेगा from high pressure to low pressure वो अंदर सक हो जाएगा वो जैसे सक हो गया वो उसको भी घुमाना शुरू कर देगा वो गुमाते गुमाते उसको भी भाहर पेगदेगा and cycle continues जैसे अबन वो टूलर का टंकी है उसमें से अगर पेटरल निकाल रहे तो अबन जैसे कई बार देखो लोग शुरू में सक करते पहले और फिर छोड़ देते तो पेटरल आना शुरू हो जाता है वापस उसको सक नहीं करना पड़ता है तो एक बार उसने वो वाक्यूम क्रेट करके पानी सक कर लिया तो एक बार वो प्रोसेस शुरू हो गया तो वो continue रहेगा क्या बोला समझा है तेक है पढ़ना भी फिर से तो देलेरी वाल इस ओपन at the eye of impeller due to centrifugal action a vacuum is created this causes the liquid from sump which is at atmospheric pressure to flow through the suction pipe to the eye of impeller this liquid is impaled out by rotating vanes and it comes out at outlet tips due to impeller action the pressure head as well as pressure head and velocity head of liquid are increased from casing liquid passes into delivery pipe and lifted to required height working clear ना देखो चाप्टर का नाम सेंट्रिकल पम था सेंट्रिकल पम का working समझा जरूरी है ओके वो working कभी आया हो ना आया हो that is not important important कि हमको चाप्टर से कुछ समझा के नी समझा सब्सक्राइब बात है ना टर्बाइन पड़ा समसॉल किया लेकिन टर्बाइन किया वो तो समयज में आया ना सबको समयज में आया ना टीक लिख या ताइडल देन, effect of discharge, effect of discharge vane angle, effect of discharge vane angle, bracket में phi लिखते वसमें, we know that, we know that the head developed, the head developed by the pump is, the head developed by the pump is h equal to, h equal to, vw2 u2 by g, यही था ना, vw2 u2 by g, अभी हमने जो triangle बनाया, outlet का triangle, वो कैसा था, ऐसा था ना कुछ, यह ऐसा वाला, यह कौन था, vf2, यह, vr2, यह, यह, और यह, vw2, और पूरा था, u2, यह था possibility था, दूसरा possibility का था, triangle turbine के जैसे बनता, like this, ठीक है, यह अपना कुण होता था, vr2, यह, v2, यह, यह, यह था vw2, यह था, vw2, यह था, vw2, यह था, कौन था, यह वाला की पूरा, सिर्फ यह था, यह था अपना, vf2, तीसरा possibility यह था, यह था, β90, यह था, यह था, यह था, यह, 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 बेटा न, और यह, बराबर, लिखते है, बयांते, ऐसा उपर लिखना, figure shows, figure shows, three possibilities, three possibilities of outlet velocity triangle three possibilities of outlet velocity triangle for pump full job the vane shapes the vane shapes may be backward may be backward bracket may 5 less than 90 5 less than 90 comma radial bracket may 5 equal to 90 or forward 5 greater than 90 5 greater than 90 अब ज्यान से समझो कि ये जो हमने बनाया वो कैसे गलत बनाया है ज्यान से समझो ये हमने pump के लिए बनाया है pump का outlet ऐसा ही था ना हमारा और pump का inlet कैसा था ये असा था ना ये अलफान एंट्री था ये थीटा था ये कों था वी आरवन ये अपना वी एफ वन मतलब वी वन था ये अपना यू वन था हम pump में बोलते हैं कि वी डबली वन हमेशा क्या होता है जीरो तो ये तो अपना outlet triangle सभी example में था अब ये दो triangle ये दो triangle action में termine के हिसाब से बनाया है ना कि pump के हिसाब से pump में हम बोल रहे हैं 5 हो सकता है less than 90, 5 equal to 90 and 5 greater than 90 तुम अगर तीनों case देखो तीनों में तुमको less than 90 रज़र आ रहा है 5 बराबर वहाँ पे pump के turbine में हम beta angle पे ज़्यादा focus करते हैं हमने beta के तीन case देखे हैं beta less than 90, beta greater than 90 और equal to 90 लेकिन pump में क्या है 5 तो अपना काम इस पे focus करना है ये तो अपना standard triangle था और ये कौन सा case हुआ 5 less than 90 तो हमको चाहिए 5 greater than 90 अगर मैंने ये लिया न ये तो pump चलेगा इनी क्यों नहीं चलेगा क्योंकि अगर ये लिया इस triangle के हिसाब से VW2 0 है न है कि नहीं है VW2 मतलब क्या absolute velocity का x component absolute velocity तो vertical हो गया तो उसका x component 0 manometric head क्या है VW2 U2 by G न VW2 is 0 तो VW1 तो 0 रहता ही है VW2 भी 0 खेली खतम clear है तो ये triangle नहीं चलेगा ये triangle था किसका turbine ये याद रख रहा है triangle वैसा ही right angle बट ये angle कोन होगा 5 और ये कोन होगा बेटा अब ये कोन होगा फिर VF2 और 590 होगा मतलब ये ऐसा होगा ना थे VF2 एक्वाल टू VR2 और ये बिचारा कोन V2 और ये कोन बचा फिर U2 ये इदर आगा मतलब ये पाइपर शिफ्ट होगा ना मतलब U2 एक्वाल टू क्या हुआ VW2 समझा ठीक और तीसरा case ये ऐसा ये ऐसा होगा मतलब ये जो point पहले यहाँ पे था नाम देता हूं सबोच A, B, D तो D point पहले इदर आगया अब D point और अंदर आएगा D point यहाँ पे आएगा ना भी B अब भी यहीं पे है तो ये कोन होगा अपना VF2 D point यहाँ पे आगया और ये ये V2 ये VR2 Now this angle is your phi ना कि this angle is your phi कुछ याद आया तर्बाइन में ऐसी पड़ा था ना बीटा याद आया तिक और ये अब भी कोन होगा अपना A और ये बीटा समझा क्या ठीक है Less than 90 Equal to 90 Greater than 90 इसके वेन के शेप कैसे रहेंगे हमने जब pump draw किया है इसको अमने बना था Backward curved veins मतलब ऐसा draw किया था नहीं यादे ठीक है 590 मतलब Radial veins Radial veins मतलब Vertical हो जाएंगे वो हाँ ठीक और 5 Greater than 90 मतलब ये Forward veins हो जाएंगे मतलब इसका टोटल ये ये शेप ऐसा हो जाएगा अभी समझा क्या ठीक है ऐसे वेन को बोलते है Backward Curves Radial veins और ये Forward Curved veins Clear ठीक बनाते हैं इसमें ये रहे का न इसमें VW2 कौन सा होगा पूरा वाला क्या दवाला पूरा कौन VW2 गुट VW2 और AD AD ना इसमें इसमें वाला होगा ये टू इदर Point इदर इदर भी लिख दो A ये B कॉमा D इदर आ जा है झाल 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 backward, radial, forward. इस लिए टोपिक जो हम लिख रहे हम, ये, ये एक्जाम में चार बार आए गुए टोपिक है, इसलिए लिख रहे हम, लिखते ने चाहिए, from figure 1, मतलब पहला जो standard triangle है अपना, उसकी बात कर रहे हम, from figure 1, VW2 equal to AD minus BD, VW2 equal to AD minus BD, equal to, मतलब हम AB लिख रहे हैं न, AB will be AD minus BD, AD मतलब कौन, U2, minus BD मतलब, ये, X, है न, तो X का लिखेंगे अपन यहां से, अगर हम tan 5 लगा ले, tan 5 क्या होता अपना, VW2 upon X, तो X will be VW2 upon tan 5, या फिर बोलेंगे VW2 cot 5, put कर देते हैं यहां पर, VW2 cot 5, और अब ये value किसका मिला मुझे, AB का, और AB मतलब कौन है, AB मतलब VW2, अब ये VW2 का value उठा के, अच्छे से हम put करेंगे H के equation में, यहां पर है, therefore, H equal to मिला, U2 minus VF2 cot 5 into U2 by G, multiply कर देते हैं अंदर, यह हुआ U2 square by G minus VF2, U2 cot 5 by G, बिसे लिखो, to, but discharge Q equal to VF2 into A2, VF2 into A2, therefore, VF2, Q upon A2, Q upon A2, अच्छे स्पीड कर दो इसमें, therefore, HM equal to U2 square by G minus Q upon A2G U2 cot 5, लिखते वसमें, at a given speed, at a given speed, U2 is constant, at a given speed, U2 is constant, and hence, and hence, exit area of impeller, and hence, exit area of impeller, bracket me A2, and discharge angle phi is also constant, is also constant, full stop, let, U2 square by G equal to K1, and, U2 cot phi, U2 cot phi upon A2G equal to K2, U2 cot phi upon A2G equal to K2, मतलब, इस term को नाम दे दिया K1, इसको नाम दे दिया है, discharge को शोड़के, K2, भी लिखते लिखते, HM equal to, K1 minus K2Q, K1 minus K2Q, इसलिकोबिक, if phi less than 90 degree, if phi less than 90 degree, the value of cot phi is positive, the value of cot phi is positive, and hence, K2 is positive, if phi is positive, the value of cot phi is positive, and hence, K2 is positive, full stop, due to this, due to this, the value of HM decreases with increase in discharge, with increase in discharge, with increase in discharge, full stop, it means, it means, there is reduction in work done, it means, there is reduction in work done, by using backward vanes, that is reduction in work done, using backward vanes, full stop, if phi equal to 90 degree, if phi equal to 90 degree, cot phi is 0, hence, K2 also 0, hence, K2 also 0, full stop, it means, HM equal to K1, that is constant, if phi greater than 90 degree, if phi greater than 90 degree, cot phi is negative, cot phi is negative, hence, K2 also negative, it means, HM increases, HM increases, with increase in, with increase in discharge, full stop, but, V2 is also increased, which causes, which causes, loss of energy, G, मतलब, अगर हम इन तीनों केस का, अब अगर ग्राफ बनाएं, यहाँ पे, discharge, और यहाँ पे, HM, तो यह equation को देखके, क्या समझता है, कि अगर यह Q, Q का value इस पे डिपेंड करेगा, K2 पे, और K2 डिपेंड करेगा, कॉट 5 पे, अगर 5 लेस दे 90 होगा, तो 10 लेस दे 90 तो positive होता है, यह positive रहेगा, यह कॉट 5 positive रहेगा, मतलब K2 positive, K2 positive मतलब K1 में से हमेशा, यह subtract ही होगा, मतलब value of HM हमेशा, K1 से क्या होगा, कम ही आएगा, K1 से हमेशा कम आएगा, अगर 5 90 डिग्री हो गया, 10 90 is infinity, cot 90, 0, यह term 0 मतलब बचा कैं सिर्फ K1, तो K1 मान लोए approximately यहाँ पे कहीं तो है, that is constant, और जब पहला case था, जब 5 less than 90 डिग्री, तो यह value क्या होगा, यह value क्या होगा इसमें से, subtract होगा, मतलब यह graph हमेशा, K1 से कम ही आएगा, मतलब ऐसा होगा, ओके, और जब 5 greater than 90 होगा, तब यह positive आएगा, सब्सक्राइगा, यह negative आएगा, मतलब यह इसमें add हो जाएगा, तो यह value K1 से हमेशा, ज़्याद ही आएगा, this height is, this height is, K1, समझा क्या, ओके, बनाते हैं, क्या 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 हूआएओा, झाल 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 है एक तोपिक बलता हूं लिख के रखो पढ़ने के लिए पव्प के पम्प के पव्प के तोपिक बलता हूं लिख के रखो So, first, cavitation, cavitation in centrifugal pump, cavitation in centrifugal pump, second, NPSH, capital NPSH, bracket, net positive suction head, net positive suction head, third, priming of centrifugal pump, priming of centrifugal pump, हमने वहाँ पे working में सिर्फ एक sentence लिखा है, अलग से पूरा अधा पेज है, priming पे, ठीक है, priming of centrifugal pump, characteristics of centrifugal pump, characteristics of centrifugal pump, and last, selection of pump, selection of pump, based on, based on system curve, based on system curve, system curve वो graph के उपर depend करेगा, ठीक है, यह थेरी पार्ट पढ़ना जरूर, क्योंकि 10-12 माक का सम, पेपर में का पूरा 16 का सम नहीं आएगा, 10-12 माक का सम, और 4-6 माक का थेरी जरूर होगा, ठीक है, यह फिर 8-8 माक के दो सम, यह थेरी जरूर चिपकारता है साथ में, तो यह थेरी जरूर पढ़े हो, टाइडल दू, centrifugal compressor, टाइडल दू, compressor और centrifugal pump, velocity, triangle, totally same, okay, velocity triangle अपना inlet वाला तो थाई, और outlet वाला यही follow करना है, पूरे चाप्टर में, और इसके बाज़े चाप्टर आएगा, वो थूदा तकलिफ देगा, axial compressor, centrifugal compressor is better than axial compressor, ठीक है, लेकिन तकलिफ यह, इन दोनों इनित में, पहले भी तुमको बोला मैंने, triangle भी है और, thermodynamics भी है, okay, P0, T0, V0, ठीक है, 0 Q बोल रहा हूं मैं, हां, atmospheric वैसा कुछ नहीं, ठीक है, उसको बोलते हैं, एक न्या atom आएगा यहाँ पर जो thermodynamics भी नहीं पड़ा हो, सुनतो, है next semester में rack subject है, तु बार बर, इसी के पास ही देख रहा है, rack subject है अब, हो यह, cooling होगा है, जिंदा मत कर, एक न्या atom आएगा, जो शायद पहले कभी पड़ा ना हो या सिर्फ नाम सुना हो, Stagnation, okay, Stagnation, FM में आया था एक बार atom, Pitot Tube में, velocity उसका 0 हो जाता है, velocity head is converted into pressure head, that is called as stagnation, okay, या इसी को बोलते है total head values, stagnation values या total head values, stagnation values वहाँ पे temperature भी उसको denote करता है T0, वहाँ के pressure को P0, volume को V0, मतब suffix 0 लिखा हुआ, it indicates stagnation values, stagnation values या उसको बोलते है total head values, okay, थोड़ा एक time लगेगा, इसके terms समजने को तुमको, और थोड़ा terminology वगेरा, जो भी है clear होने को, बट एक बार clear हो जाएगा, तो फटा-फटा के फिर भी नहीं बड़बाऊगे तुम, ठीक है, क्योंकि बीच में बार-बार obstruction, thermodynamic साता रहेगा, हर एक सम में तुमको यह triangle, and PV diagram, PVRTS, वो ड्रॉ करना पड़ा है, ठीक है, pressure का graph, isentropic efficiency, isentropic work, वो सब वाबसा है, avoid नहीं कर सकते, 2 unit का सवाल है, around 32 to 36 marks का सवाल है, avoid बिल्कुल भी नहीं कर सकते, अब last का part, actually chapter बहुत छोड़े छोड़े हैं, chapter बिल्कुल बड़े नहीं है, बट समझ नहीं को time लगता है, ठीक है, थोड़ा slow जाएंगे हम इसमें, बिल्कुल गर्वेट नहीं कर सकते हैं, okay, click, झाल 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 पंष्मीटी ब्रेक सिर्व करता है एक पास मिड ब्रेक लेते फिर आपन कामच्न सुरू करता है ओके एक 500 ब्रेक लेते फिर ब्रेक सुरू करता है थोड़ा थर्मड OWENS परणे के पहले ब्रेक लिए होगा अच्छा शेत के लिए अचा रहे हैं अजल कहते हैं